लंबे समय बाद बाबा शाहपुद्दिन मार्ग पर टूटी पुलिया बनने जा रही है गुरुवार को विधायक दिलिफ सिंग पर इहार ने वेधिक मंतरोच्यारी के साथ पुलिया का भुमी पुजन किया इसा उसर पर विधायक दिलिफ सिंग पर इहार ने कहा कि 60 लाक के लागत से यह पुलिया बन करते यार होगी यदि इसमें कमी आईगी तो विधायक नदी से 80 लाक रुपए तक भी इसमें खर्चा किया जा सकेगा उन्होंने कहा कि शहर में लगातार विकास के काजी हो रहे है पुलिया के पास ही शम्शान में लखड़ी का शेड़ बनाने के लिए 2 लाक रुपए की लागत से शेड़ बनाया जाएगा और भी कई विकास काजी लगातार चल रहे है और आगे भी किये जाएंगे इस मोगे पर नगरपाली का सीमो सीपी राय, तानसत प्रतीन इर्दी, सतिन अराइन गोयल, मिना जायसवाल, दोक्टर आसिफ खान, साइद भाजपा के कई पदाधी कारियों कारिकरता मुझूद थे आपको बता दे कि लंबे समय से शाबुद दिन बापा दर्गा मार गोर पुलिया जरजर थी, पुलिया थोड़े टाइम पहले टूटी थी लेकिन इसका निर्मान कारिय नहीं हो पा रहा था, इसके एवज मेरा गरपाली का दौारा पुलिया की दोना तरफ दिवारे बना दी गई थी, जिस लोगों काफी परिशानी हो रही थी, अब पुलिया निर्मान का काम शुरू होने जा रहा है। हमारे भारती जनता पार्टी की सरकार थी, उस समय नगरपाली काम अध्यक्स और पार्सदों ने अभी बीच में इसकी बड़ा इस्टीमेट रिजियू करके और 60 लाग रुपे की पुलिया आज इसका भूमी पुजन किया है, और यदि इसमें और पैसे की कोई कमीनी आन द रुप तक जाता है, और यहां अवावा साउद्दीन का मोहिटीन सरकार का इस्तान है, यहां हमेसा मेले भी बढ़ते रहते हैं, पास में हमारे यहां समसान है, और यहां यहां समाच का भी समसान है, वहां भी आज हमने 2 लाग रुपे का एक लगड़ी का सेड़ बनाने का लिया उसमें भी पेसे की कमी होगी तो और विदायक निदी से मिला देंगे नगरपाली का से मिला कि और काम करेंगे